हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल फिश केर आशा करता हूं कि आप स्वास्त होंगे और अपने फिशों को भी अच्छा रखा होगा तो जैसा कि आप लोगों ने देखी लिया होगा कि आज कर टॉपिक हमारा मोली फिश के उपर रहने वाला है क्योंकि मोल मोली फिश सबसे ज्यादा डिमांड में रहने वाली फिश है क्योंकि वह जल्दी ब्रीट करती है और बच्चे भी अच्छी कॉलिटी में क्वांटिटी में देती है तो टाइम ना वेस्ट करके हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि मोली फिश रखते कैसे हैं मतलब क्या टैंक्स मीटर बैस्ट है मोली फिश के लिए तो जो होते हैं मोली फिट में लेन उनको इसोग होता है म mercury ब्रीडर नहीं होते वह उख티 कलरफूल होटी है तो अकर्शित हो के जो खरीते हैं उनके लिए अगर बाउल में बजट में लो बजट में लिना है तो 8 लीटर से लेके 12 लीटर तक के बाउल में रख सकते हैं लेकिन एक्विरियम में रखके तो और ज्यादा बैस्ट वाउन के लिए लेकिन बाउल सई चोईस है और जो ब्रीडर्स है उनके लिए 1.5 फिट के टैंक से लेकर 4 फिट के टैंक तक तो अब हमें पता चल चुका है कि मोली फिश को टैंक मीटर किस टैंक मीटर में रखना है तो अब हम जानते हैं कि मोली फिश को ब्रीड कराएं से पहले कौन कैसे पेर बनाएंगे या दो फिमेल तीन मेल कैसा पेर बनाना होगा तो ब्रीडर्स उनके लिए तो मैं बता दू तीन फीमेल एक मेल बैस्ट है मतलब तीन फीमेल के साथ एक मेल यह नहीं कि तीन फीमेल एक मेल ही रखना है जिसे ज़्यादा उकलेटी में रखना है तीन फीमेल के साथ एक मेल रख सकते हैं और जिने शौक है वो अगर चाहते हैं कि बच्चे ना हो तो सारी फिमेल या सारे मेल common sense से रख सकते हैं तो हम बात करते हैं कि अगर बच्चे होते हैं जो शौक वाले हैं और जो without breeders हैं उनके लिए भी बच्चे होते हैं तो आप पहली बारी मतलब फिश पाल रहे हो या फिर knowledge तो होती है तो हमें क्या करना है उन बच्चो को उस में टैंक से अलग निकाल के दूसरे टैंक में रख देना है क्योंकि molly fish बहुत तेजी से अपने बच्चे एथे हो मतलब जिस तेजी से में बच्चे देती हैं उस तेजी से बैस दूसरी फिश हो को खाल लेती है दो ऊप्टिमुम का फूड साई बच्चो नीज का फूड है नीज के लिए बच्चो को सब ऋप्या ऍेकर दो पानी निए अगर हम उन्हें जाली सो उठाएंगे बार-बार पानी साफ करने के लिए तो वह मर सकते हैं इसलिए अप्टिमम का फूट देंगे और पानी भी जल्दी गंदा नहीं होगा और वह जादा दिन तक पानी उन फिश के लिए तो अब हम बात करते हैं मोली फिश की मेडिसन जैस सबसे पहले ब्लू कलर की मेडिसन देता है तो वह मेडिसन बिलकुल भी नहीं लेनी है अल्श के लिए क्लिए यह कि वह कुछ लोग कि का वकर सर्भी के लिए लेकिन वह मेडिसन एक्षुली में उसका नाम है एंटी इंच तो जैसे मशली को खुजली बगー उती इंच उति कि अ हमें क्लोरीन की कलोरेंश कeft चैलीज चालती है वो मेडिसन चलती है वो मेडिसन आप के लिग सब्सक्राइब अगर आपको नॉलेज नहीं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लेना कि टैंक कौन आपका टैंक का साइज बताना मैं आपको बता तूंगा कि कौन से साइज में बनानी डालनी है वो किस क्वालेट कॉंटिटी में डालनी है तो अब आपको यह पता चल चुका है तो मोली के बच्चे आपके एक महीने बाद आप उनके उमदर और पादर के पास अपने डाल सकते हो मतलब में टैंक में टाल सकते हो तो आज का टॉपिक हैं कि मोली फिस के बारे में साइड डिटेल्स मेरे इसाब से तो कंपलीट हो गई है क्योंकि खाना और उनकी मेडिसन और बना दूँगा तो यह मेरी पहली वीडियो थी अगर कोई मिश्टेक वगरा हुई हो तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजेगा कि किस तरह की मतलब कौन सी मिश्टेक हुई है तो मैं अपनी दूसरी वीडियो में उसे सुधार दूँगा और अगर आपको फिश के आर के चाहिए तो मेरे पार मेरा एक फिश ग्रूप है मैं फिश के लिए ग्रूप है फिश के एर का फेस्बुक पे तो मैं उसका वी लिंक आपको डिस्किप्शन में दे दूँगा